नमस्कार। ओम तत्पुरुषाय विद्महे महादेवा धीमहि तन्नो रुद्र प्रचोदयात्। स्वागत है आप सभी का मेरे H S Bhardwaj YouTube channel पर। आज मैं आपको सावन सोमवार की व्रत कथा सुना रहा हूँ। श्रावण मास का आखिरी सोमवार, बहुत ही बड़ा शुभ योग, पूर्णमासी सोमवार का दिन। इस कथा के सुनने से हर परेशानी दूर होती है, हर manokamna Puri होती है। इस कथा को पूरा सुने। जिस कामना से आप ये कथा सुनेंगे भगवान शिव जी के सामने, वह कामना आपकी पूरी होगी। पूरे महीने आपने व्रत रखा, अपनी manokamna बोल करके, सभी की अलग-अलग मनोकामनाएं होती हैं और सावन का जो आखिरी सोमवार होता है उसका बड़ा महत्व होता है। ये कथा आप प्रत्येक सोमवार को सुन सकते हैं। सोमवार के व्रत संभवतः तीन प्रकार के होते हैं, साधारण सोमवार, सोलह सोमवार और प्रदोष व्रत। पूजा सबकी एक जैसी होती है। श्रावण के सोमवार में यह कथा सुनने से बड़ा महत्व मिलता है। भगवान शिव जी की विधि विधान से पूजा करें। पूजा करने के बाद में पंचामृत से उनको पहले स्नान कराएं, फिर सभी वस्तुओं से उनकी पूजा करें, फिर दीपक जला करके वहीं बैठ करके इस कथा का श्रवण करें। इस कथा के सुनने मात्र से ही हर परेशानी दूर होती है। जो चाहोगे वही मिलेगा। किसी नगर में एक साहूकार रहता था। वह बड़ा धनवान था, धन की कोई कमी नहीं थी, लेकिन उनको एक दुख था कि उनके कोई संतान नहीं थी। वह इसी कामना से भगवान शिव जी के पास जाता, शिवालय जाता, वहाँ पर शिव जी की पूजा करता, दीपक जलाया करता था और वहीं बैठ करके ओम नमः शिवाय मंत्र का जाप करता था। एक एक घंटे बैठा रहता था। काफ़ी समय बीत गया। माता पार्वती ने भगवान शिव जी से कहा कि प्रभु, ये जो सेठ है ये आपका बड़ा भक्त है और प्रतिदिन आपके यहाँ आकर के ये पूजा करता है, लेकिन फिर भी आप इसकी manokamna क्यों नहीं पूरी कर रहे हो? शिव जी बोले, हे देवी, ये कर्म क्षेत्र है, यहाँ इंसान जैसा कर्म करता है वैसा ही बीज बोता है, जैसा कर्म करता है वैसा ही फल काटता है। इंसान अपने कर्मों का फल भोगता है। जैसा हम खेत में बीज डालेंगे उसी प्रकार से जो है पौधा उत्पन्न होता है और हमें फल प्राप्त होता है। यह इन सेठ पुत्र प्राप्ति की कामना के लिए व्रत कर रहा है, लेकिन इसके भाग्य में संतान नहीं है। माता पार्वती ने कहा कि प्रभु, जो लोग आपकी कामना से पूजा करते हैं आपको उनकी कामना जरूर पूरी करनी चाहिए, नहीं तो क्यों कर लोग आपकी पूजा करेंगे। शिव जी ने कहा कि देवी, आप नहीं मानते हो तो मैं इस सेठ को एक संतान का वरदान देता हूँ, लेकिन वह संतान केवल बारह वर्ष तक ही जीवित रहेगी। सेठ ये सारी बातें सुन रहा था।
तो सेठ को प्रसन्नता नहीं हुई, ना उसे दुख हुआ ना ही प्रसन्नता हुई। वह चुपचाप अपने घर आ गया। घर आकर के उसने किसी को कुछ नहीं बताया। कुछ समय के बाद उसके घर में सुंदर पुत्र पैदा हुआ, लेकिन सभी खुशियां मना रहे थे। सेठ को इतनी खुशी नहीं थी। ऊपर से दिखाने के लिए वो खुश था, अंदर से खुश नहीं था। जब लड़का ग्यारह साल का हुआ तो उसने अपने भांजे साले को बुलाया, लड़के के भांजे मामा को बुलाया और कहा कि मामा भांजे दोनों काशी जी जाओ और इस मेरे बेटे की जो है, साले से कहा कि इस बेटे की पूरी शिक्षा पूर्ण करा करके ही आना, चाहे कुछ भी हो जाए लेकिन इसकी पढ़ाई पूरी कराना, और रास्ते में जहाँ भी रुको वहाँ पर दान पुण्य करते हुए जाना। सेठ ने उनको बहुत सारा धन दिया और साले को और बेटी को दोनों को विदा कर दिया। मामा भांजे दोनों काशी जी जाने लगे। रास्ते में पूजा पाठ करते जाते, दान पुण्य करते जाते, तभी एक नगर में पहुंच गए और वह नगर की जो राजा था उसकी लड़की की शादी थी। लेकिन जहाँ पर वो ठहरे हुए थे वहाँ पर वो भी ठहरे हुए थे। जो लड़का शादी के लिए आया था वह एक आंख से काना था। उसके पिता को बड़ी टेंशन हो रही थी, लेकिन जैसे उस लड़के को देखा, राजकुमार को, सेठ के लड़के को देखा, तो उसने कहा कि आप हमसे कितना भी द्रव्य ले लो, कितना भी धन ले लो, लेकिन जो सगाई की रस्म है वह इस लड़के से करा दो। मामा तैयार हो गया। उन्होंने सगाई की रस्म उसके द्वारा करा दी। और जब सगाई की रस्म हो रही थी तो सेठ के लड़के ने उसकी चुनरी पर लिख दिया कि मेरी सगाई तो तेरे साथ हुई है, लेकिन जिसके साथ तेरी शादी हो रही है वो एक आंख से काना है। ऐसा लिख करके वह काशी जी चले गए। इधर सुबह लड़की ने जब चुनरी पर लिखा हुआ देखा तो उसने पिता से कहा, और पिताजी जिस लड़के से मेरी शादी हो रही है ये तो एक आंख से काना है, और जिसके साथ मेरी सगाई हुई है वो तो काशी जी पढ़ने गया है, मैं इसके साथ शादी नहीं करूँगी। तो राजा ने बारात को वापस भेज दिया। इधर मामा भांजे काशी जी पहुंच गए। काशी जी पहुंच करके वह वहाँ पर यज्ञ प्रारंभ कर दिया और लड़के ने पढ़ना शुरू कर दिया। मामा प्रतिदिन यज्ञ करवाता, अनुष्ठान करता, और जो भांजा था वह प्रतिदिन पढ़ाई में लग गया। कुछ समय बाद ऐसा योग आया कि एक बार मामा ने यज्ञ अनुष्ठान करवाया, बड़ा अनुष्ठान था। तो भांजा वहाँ पर बैठा हुआ था, उसने कहा कि मामा मेरे सिर में थोड़ा दर्द हो रहा है। उसने कहा कि आप अंदर जा कर के लेट जाओ। वह अंदर जा कर के लेट गया और उसके प्राण निकल गए। इधर मामा ने जा कर के देखा तो उसने कहा कि ये तो मर चुका है, लेकिन अभी मैं रोना पीटना शुरू करूँगा तो सारे लोग आ जाएंगे और यज्ञ का कार्य अधूरा रह जाएगा।
उसने चुपचाप यज्ञ को पहले पूरा किया, उसके बाद में सभी को विदा किया और फिर रोना प्रारंभ किया। तभी वहाँ पर पार्वती जी और शिव जी जा रहे थे। माता पार्वती ने भगवान शिव जी से कहा कि देखो कोई दुखिया रो रहा है, चल करके देखते हैं। माता पार्वती और शिव जी वहाँ पर गए। उन्होंने जाकर के देखा ये तो वही लड़का है जो भगवान शिव जी के आशीर्वाद से हुआ था। माता पार्वती ने कहा कि प्रभु ये तो वही है जो आपके आशीर्वाद से हुआ था। भगवान से बोले कि हे देवी, इसकी उम्र इतनी ही थी, ये अपनी उम्र भोग चुका। माता पार्वती ने कहा कि प्रभु इसको और जीवन दान दीजिए, इसके माता पिता रो रो के परेशान हैं, अगर ये सही सलामत नहीं पहुंचा तो वह अपनी जान दे देंगे और मामा को भी कलंक लग जाएगा। शिव जी ने उसकी उम्र बढ़ा दी, लड़का जीवित हो गया। फिर वह यज्ञ अनुष्ठान करके और पढ़ाई पूरी करके लड़का फिर वापस आया। और जब वह उस नगर में होकर के जा रहे थे तो उन्होंने देखा, जो वहाँ के नगरवासी थे उन्होंने उसको पहचान लिया, मंत्री ने उसको पहचान लिया और वह जाकर के राजा को बात बताई। राजा ने उस राजकुमार को, सेठ के लड़के को बुलाया, विधि विधान से उसको आदर सत्कार के साथ घर में बैठाया, राजमहल में बैठाया और फिर अपनी पुत्री का विवाह उसके साथ कर दिया। कुछ दिन वहाँ पर रहे, उसके बाद में बहुत सारा धन दौलत दे करके मामा भांजे दोनों को विदा किया। दोनों रास्ते में यज्ञ करते हुए अपने घर पहुँचे। तो मामा ने भांजे से कहा कि भांजे तुम यहीं ठहरो, मैं जा कर के तुम्हारे पिता से खबर कर आता हूँ। वह वहाँ पहुँचे, उसने कहा सेठ जी आपका लड़का आ गया है मेरे साथ और बहुत सारा धन और बहू लेकर के आया है। सेठ और सेठानी छत पर बैठे हुए थे, छजली पर बैठे हुए थे। उन्होंने कहा अगर हमारा लड़का सही सलामत आ गया तब तो ठीक है, नहीं तो हम कूद करके जान दे देंगे। तब उन्होंने जब भांजे मामा ने उससे जाकर के कहा तो उनको विश्वास नहीं हुआ। तब वह वापस आए और उनका भांजे आप ही जाइए, जा कर के कहिए आपके पिताजी को विश्वास नहीं है। तब वह वहाँ पहुँचे, उन्होंने कहा पिताजी मैं सकुशल आ गया हूँ और देखो आपकी बहू लेकर के भी आया हूँ। जब उन्होंने दोनों को देखा तो प्रसन्नता से नीचे उतर आए और उतर के सत्कार के साथ अपनी बहू को अंदर ले गए और उन्होंने सारी घटना पूछी कि इसकी तो उम्र कम थी लेकिन इसको जीवन दान कैसे मिला। तब मामा ने सारी बात बता दी कि भगवान शिव जी ने इनको पुनः जीवित कर दिया, क्योंकि हमने भगवान शिव जी की पूजा पाठ की, अनुष्ठान किया, उसी का ये फल है। तब से सभी पूरा परिवार सोमवार का व्रत करने लगा।
सोमवार के व्रत का यही फल है। जो लोग जिस कामना से सोमवार की पूजा करते हैं, भगवान शिव जी की पूजा करते हैं, उनकी सारी manokamna पूरी हो जाती है। सोमवार के व्रत में एक समय भोजन किया जाता है। शाम को भगवान शिव जी की विधि विधान से पूजा करें, कथा का श्रवण करें, उसके बाद में एक समय भोजन करें। भोजन नमकीन या मीठा अपने सामर्थ्य के अनुसार आप कर सकते हैं। जिस कामना से आपने व्रत किया है उस कामना का संकल्प करके आप लास्ट के दिन उद्यापन करें। भगवान शिव जी को वस्त्र अर्पण करें, माता पार्वती को श्रृंगार अर्पण करें और उसके बाद में फिर दक्षिणा भी दें और ब्राह्मणों के लिए दक्षिणा दे करके कुछ ना कुछ दान करना चाहिए और भोजन भी कराना चाहिए। फिर उसके बाद में अपने बुजुर्गों का आशीर्वाद लेना चाहिए। ऐसा करने से व्रत का पूरा पुण्य फल मिलता है। और भगवान से लास्ट में क्षमा याचना भी करना चाहिए कि प्रभु हमने ये व्रत किया, अगर इसी बीच में कोई गलती हुई हो तो उसे जो क्षमा करें और इस व्रत को आप स्वीकार करें। ऐसा करने से आपकी हर manokamna पूरी होगी, हर प्रकार का सुख आपको प्राप्त होगा। ओम नमः शिवाय।